और ज्यादा जानकारी के लिए बात करेंगे संवाददाता शुभम से। शुभम, तो जिस तरह से हम देख रहे हैं सीएम लगातार एक्शन में बने हुए हैं, साढ़े छह बजे बैठक होती है, क्या कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं?
हेलो
देखिए, बिल्कुल कानून व्यवस्था को लेकर ये बैठक आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सुबह साढ़े छः बजे ही बुलाई थी और इस बैठक में नीमच के कलेक्टर, साथ ही साथ सिवनी के कलेक्टर एसपी दोनों ही मौजूद रहे और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कई तरह के निर्देश भी दिए, जिसमें ये कहा कि कानून व्यवस्थाएं ठीक रहना चाहिए, आगे से इस तरह की घटनाएं नहीं होना चाहिए, क्योंकि दोनों ही जगह हमने देखा कि सिवनी में आदिवासियों की हत्या कर दी गई तो नीमच में भी सांप्रदायिक तनाव हमें देखने को मिला।
भोपाल से आशीष बोल रहा था। आपने मालिक को याद कर लिया भाई। अरे मैं परेशान यार बहुत। सुनिए तो क्या क्या दिक्कत आ रही है? लाइट इतना परेशान करता है, मतलब दो तो चीज़ें चल रही है इसलिए गलती से, है ना? ना डोंगल चल रहा ना वो अपना का
आ, इसके अलावा जो प्रदेश सरकार की जो योजना है, जो खास तौर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की जल जन कल्याणकारी योजना है, महत्वाकांक्षी योजना है, उनको लेकर भी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ये बात कही है कि ये जनता तक पहुंचनी चाहिए।
एक सैमसंग का है दूसरा जो हाँ बस हाँ बाकी उसके अलावा उसका एक पोर्ट ख़राब है, एक डोंगल का, मतलब लाइव ही वाला, और दूसरा एक सिम का पोर्ट खराब है।
तो ये सारी चीज़ें जो है कही है। एक महत्वपूर्ण चीज़ और भी कही, कहीं मुख्यमंत्री ने कहा कि उनके पास सारी तरह की जानकारियाँ सामने आती है, सारे इनपुट सामने आते हैं।
तो उनसे तो उम्मीद ही नहीं है।
लव जिहाद जैसा मुद्दा भी जो है आज की मीटिंग में रहा और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि ये लव जिहाद की जो घटनाएँ होनी हो रही है ये सब अब आगे से नहीं होनी चाहिए।
वाईफाई कनेक्ट होंगे ना नहीं कनेक्ट नहीं हो रहा है वो पता नहीं क्या दिक्कत है।
जी बिल्कुल, और जिस तरह से हम देख रहे हैं कि लगातार कानून व्यवस्था को लेकर भी यहाँ पर जो बैठक हुई है और सख्ती दिखाने की बात भी कही जा रही है, जो काम नहीं कर रहा इसके साथ साथ जो बेहतर काम कर रहा है उन्हें पुरस्कृत करने की बात भी कही, और ये सबसे अच्छी बात रही क्योंकि अक्सर जो लोग काम करते हैं उनका प्रोत्साहन नहीं किया जाता, लेकिन सीएम शिवराज उनके लिए भी कहीं ना कहीं अब सोचने लगे हैं।
भाई बस मतलब बोलते हैं और इधर उधर होके हो जाता है, फिर वो, वो टाल देते हैं। अभय सर ने दिया है बहुत बार, आशीष सर सर से करवा दूंगा उससे, अभय सर अभय सर अभय सर का नाम
बिल्कुल ठीक कहा। देखिए, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान चूँकि लंबे वक्त से, और अगर आप बीजेपी पार्टी में तो देखेंगे तो पंद्रह साल से लगातार जो है वो मुख्यमंत्री बने हुए हैं, सबसे लंबा कार्यकाल उनका हो चुका है और ऐसे में वो नहीं चाहते कि अब उनके कार्यकाल में इस तरह की घटनाएं जो हैं वो लगातार हो और कानून व्यवस्था को लेकर खास तौर पर सवाल खड़े किए जाएँ।
विकास गोयल। ठीक है, आपका नंबर दे दीजिए ना पर्सनल यार।
तो सीएम ने सिवनी के अधिकारियों के साथ भी बैठक की है शुभम, और जिस तरह से हम देख रहे थे कि कई मुद्दों को लेकर चर्चा की गई, इसमें पेयजल का जो मुद्दा था वो सबसे अहम था क्योंकि लोग इस वक्त सबसे ज्यादा पानी के संकट से जूझ रहे हैं, तो उसको लेकर क्या कुछ कहा जा रहा है?
One double nine seven nine zero four. Sir आपका पूरा नाम?
देखिए, बिल्कुल पानी की समस्या को लेकर भी आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अधिकारियों से कहा है कि इस तरह की समस्या नहीं आनी चाहिए।
जी Anurag okay sir, thank you so much आपका बताने के लिए। क्या नाम बताया सर आपने?
कल भी भोपाल में हमने देखा था कि नेहरू नगर में जब वहां से गुजर रहे थे मुख्यमंत्री, कुछ लोग खड़े हुए थे, मुख्यमंत्री वहां पर रुके, निगम कमिश्नर को फ़ोन लगाया, तो ये सारी चीज़ें भी उन्होंने आज की इस बैठक में रखी है।
हाँ हाँ बिल्कुल यही करना है।
इससे पहले भी सुबह साढ़े छः बजे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इस तरह की बैठक ली थी, जिसमें उन्होंने आ, पानी की समस्या को लेकर ही कहा था कि भोपाल सहित जो भी प्रदेश के अलग अलग ज़िले हैं वहां पर पानी की समस्या अब नहीं देखने को मिलनी चाहिए।
धन्यवाद शुभम इस पूरी जानकारी के लिए। तो एक्शन में सीएम शिवराज और तमाम तरह के दिशा निर्देश भी दिए गए हैं।